हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी Khushboo indori चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जिन्हें आप देख रहे हैं अभी वो मेरी बड़ी बहन प्रीति दीदी हैं और ये मेरी फ्रेंड नेहा आई हुई हैं। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि मैं इनके घर गई थी। अब क्या है कि इनका जाना हो रहा है और मैं तो अभी रुकी हुई हूँ, तो ये मेरे से मिलने आई हैं। इसके बाद ये एक दो दिन में वापस अपनी ससुराल चली जाएंगी। मेरी बचपन की दोस्त मेरे से मिलने आई हैं एक बार और, मैं तो मिल के आई थी सब परिवार से, अब ये मेरे परिवार से मिलने आई हैं। बहुत अच्छा लगा। और इस समय जो है मैं सुबह ही लखनऊ से वापस आई हूँ और आके मेरा फ़ोन मेरे पास नहीं था और मैं इन्हें फ़ोन भी नहीं कर पा रही थी कि आज मैं नेहा को बुला लूँ। पर क्या बताऊँ दोस्तों, दिल की बात जैसे किसी दूसरे दिल ने सुन ली है, किसी दूसरे फ्रेंड ने सुन ली है और वो जो है अपने आप ही आ गई हैं और बोल रही है कि तुम्हारा फ़ोन स्विच ऑफ बता रहा है। तो मैंने कहा ऐसी ऐसी बात है, मेरा फ़ोन मेरे पास नहीं है। बोले मैं तुमसे मिलने आ गई हूँ। मुझे इतनी खुशी हुई, इतना अच्छा लगा कि कैसा, ऐसे कैसा हो सकता है कि मैंने सोचा और वो हो गया। तो बस वही बातें हो रही हैं परिवार के बारे में, घर के बारे में। साथ ही साथ उनकी दीदी की बेटी परी भी आई है, इसको मैंने गोद खिलाया है और आज ये इतनी बड़ी हो गई है। वही मैं बातें कर रही हूँ कि परी आप कौन सी क्लास में आ गई हो और क्या कर रही हो। साथ ही साथ अब ये नाश्ता चाय सब चल रहा है। मेरी फ्रेंड नेहा जो है चाय कभी नहीं पीती हैं, नहीं पीती है, कोई कोई का किसी का मन नहीं होता है, पर मैं तो पीती हूँ। लेकिन अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है तो मैंने भी स्किप कर रखी है। मैं नाश्ता लगा देती हूँ, साथ ही साथ फिर कुछ कोल्ड ड्रिंक वगैरह भी आ जाएगी तो वो हो जाएगा। मम्मी ने एक पूरी टंकी भर के नाश्ता मंगा के रखा हुआ है क्योंकि मैं आ चुकी हूँ, मेरा बच्चा, दीदी आ चुकी हैं और दीदी का भी बेटा है अक्कू। इसके बाद फिर नेक्स्ट डे नेहा भी आने वाली हैं, उसके बाद मेरी और बड़ी बहन ज्योति दीदी भी आने वाली हैं। तो हम लोग जो है एक साथ रहेंगे तो सब कुछ लगेगा ही। ये हम लोगों ने लिमका मंगाई है तो उनको नाश्ता वगैरह सब लगाया है और बातें चल रही हैं। बहुत ही अच्छा माहौल है, बहुत अच्छा लग रहा है। लखनऊ की भी मैं बातें बता रही हूँ कि इसी बीच मैं लखनऊ में भी होके आई हूँ, अपने परिवार के साथ दिन बिता के आई हूँ। वहाँ पर सब लोग बहुत अच्छे हैं और नेहा भी बस अब जाने वाली है, एक मेरी नेहा जाने वाली है और नेक्स्ट डे एक नेहा मेरी आने वाली हैं। मैं आप सभी को अपनी नेहा और उसके छोटे से प्यारे से क्यूट से बेबी से भी मिलाऊंगी।
मैंने मेरी फ्रेंड नेहा को लिमका कोल्ड ड्रिंक पिलाई है और नाश्ते में मैंने लड्डू, पेड़े, बिस्किट, पेठा और तीन चार प्रकार की नमकीन वगैरह सारी कुछ चीज़ें नाश्ते में कराई हैं। ज़्यादातर चीज़ें जो है मम्मी के हाथ की ही बनी है। मम्मी कितनी तैयारी कर रही हैं, कितना सामान बना बना के रख रही हैं, क्योंकि सारे लोग जो हैं हो जाएँगे, आ जाएँगे तो थोड़ा खाना पीना भी अच्छा लगेगा। तो वही सब हो रहा है और बातें चल रही हैं। लक्ष्य आप देख रहे होंगे, सो रहे हैं, इतनी बातें चल रही हैं, फिर भी लक्ष्य की नींद जो है बिल्कुल खुल नहीं रही रही है। लक्ष्य जो है एक नंबर के कुंभकर्ण है, सोने में एक नंबर है वो। कितनी भी ढोल लगाड़े पीट दो पर उनको सोना है तो सोना ही है, और नहीं सोना है दोस्तों फिर वो कितना भी बोलो आप वो नहीं ही नहीं भी सोते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इस समर वेकेशन में पता नहीं क्या हुआ है, कितनी अच्छी किस्मत है, कितना अच्छा भाग्य है कि मैं मेरी सभी सहेलियों से मिलने वाली हूँ, मोस्टली सहेलियों से मिलने वाली हूँ और साथ ही साथ मेरी सभी बहनों से भी मैं मिलने वाली हूँ। जो बहनें यहाँ आ जाएंगी मैं उनसे यहाँ मिलूँगी और जो बहनें मेरी नहीं आ पाएंगी तो मैं उनसे मिलने उनके घर भी जा सकती हूँ। ऐसा हम लोग का प्लान भी बन रहा है। मेरी एक बड़ी बहन है, मैं उनसे भी मिलने हो सकता है जाऊँ तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। फ़िलहाल तो आप मेरे जालौन वाले ब्लॉग जो है खूब एंजॉय करें, खूब देखें और बहुत अप्रिशिएट करें दोस्तों। ये उनको गोदी दे दी जा रही है, हमारे यहाँ इसको कोछा बोलते हैं हमारे लखनऊ में, और उनका छोटा सा बेटा है हमारी नेहा का, वो आया नहीं है। तो मेरी मम्मी ने उसके लिए भी कुछ गिफ्ट वगैरह और नेहा के लिए भी कुछ गिफ्ट वगैरह, भेंट वगैरह सब दी है। मैं, मैंने, मैंने मेरी तरफ से भी कुछ दिया है मेरी फ्रेंड को और उसकी भांजी को, और मेरी भी दीदी की बेटी हुई तो थोड़ा बहुत कुछ देना लेना तो बनता ही है। ये सारी चीज़ें थोड़ी अच्छी भी लगती हैं। इस बार हम दोनों सहेलियां दो बार मिल लिए हैं। अब देखते हैं कब मिलना होता है हमारा, क्योंकि मैं भी इंदौर जाऊंगी और नेहा भी झांसी में रहती हैं। तो नेक्स्ट टाइम अब हम लोग फिर से छुट्टियों में ही मिल पाएंगे, बाकी तो फ़ोन पे ही बातें हो पाएंगी। ये आप देख रहे होंगे नेहा को मैं बाहर छोड़ने गई हूँ और अब मैंने क्या किया है कि नेक्स्ट डे नेहा फिर से आने वाली है, यानी मेरी छोटी बहन नेहा आने वाली है। तो मम्मी ने थोड़ा सा मैदा और थोड़ा सा आटा जो है उसका डो बना के दिया है, जिसमें अजवाइन नमक डाल के दिया है। मैं जो है उनके नमक पारे काट रही हूँ, दीदी कट कर रही हैं और मैं उनकी बड़ी बड़ी सी पूड़ियाँ जो है बेल के डाल देती हूँ। पंखा चल ही रहा है तो वो अच्छे से सूख जाएंगी और जब वो सूख जाती हैं दोनों तरफ से तो बहुत ही प्रॉपर साफ साफ कटती हैं।
हेलो दोस्तों, ये आप देख रहे हैं कि बेटियां जो है मायके आ गई हैं और माएँ जो है काम पे लग गई हैं। ये नमक पारे मैंने काट दिए थे मैंने और दीदी ने, तो मम्मी सेक रही हैं। चूल्हा हमारे यहाँ जलाया जाता है।
जब भी कोई ज़्यादा काम करना रहता है मम्मी को तो मम्मी हमेशा चूल्हा जलाती हैं और चूल्हे का जो खाना बनता है वो बहुत ही टेस्टी। नेक्स्ट कभी वीडियो मैं आपको ज़रूर दिखाऊँगी कि हमारे यहाँ चूल्हे पे खाना बनाते हैं। और यहाँ देखो काम हो रहा है। ये लक्ष्य और लक्ष्य की मौसी, इन्होंने एक यहाँ पर एक गमला बना हुआ था तुलसी जी का। तुलसी जी हालाँकि उसमें सूख गई थी तो वो तोड़ दिया है और छत में बीचों बीच बना हुआ था तो कुछ अच्छा नहीं लगता था। अब साइड में एक गमले में पौधा रोप लेंगे तुलसी जी का। तो हमारी दीदी और लक्ष्य दोनों जन सफ़ाई कर रहे हैं, ईंटें साफ़ कर करके लगा रहे हैं और यहाँ मम्मी जो है नमक पारे सेक रही हैं। इसके बाद बनाएँगी गुलाब जामुन और पीछे हमारी छोटी छुटकी टहल रही हैं, फ़ोन पे बातें कर रही हैं और टहल, टहलना हो रहा है। वो वो वाला भी हमारा ही घर है, वहाँ पर भी रहते हैं हमारे अंकल मौसी वगैरह सब लोग और यहाँ पर हमारा काम हो रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है, शाम का समय है, मौसम भी अच्छा है, हवा भी अच्छी चल रही है और अपना घर है, अपना मायका है तो बहुत अच्छा तो लगेगा ही, स्वाभाविक है।
यहाँ पर दोस्तों जितना भी मलबा बचा हुआ है गमले का, मैं उसे उठा के भर के नीचे मम्मी को दे रही हूँ और मम्मी की जगह पे दीदी नमक पारे सेकने लगी हैं। मम्मी दूसरी छत पे खड़ी हुई हैं, वहाँ से सारा मलबा पीछे एक बना हुआ है जहाँ कचरा फेंका जाता है, वहाँ पर ये सारा जो सीमेंट का मलबा है वो सब फेंक देंगी। मैं इस तरीके से इनको मम्मी को दे रही हूँ। वो जो गमला था वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, वो बीचों बीच छत पे थोड़ा अजीब सा लगता था, तो वही आ, हम लोग इस तरीके से काम निपटा रहे हैं क्योंकि जैसे कभी कोई मेहमान आ जाते हैं, ज़्यादा लोग हो जाएँगे तो थोड़ी दिक्कत भी हो सकती है, छत पे लेटने बैठने के लिए थोड़ा अच्छा हो जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे मम्मी गुलाब जामुन तैयार कर रही हैं क्योंकि बहन और मेरे जो बहनोई हैं यानी अंकित जी हैं वो भी सब लोग आ रहे हैं, तो थोड़ा नाश्ते में वैरायटी हो जाएँगी। वैसे तो मम्मी ने बहुत सारी चीज़ें पहले से ही बना के रखी हुई हैं, लेकिन अब वो थोड़ा कुछ और भी बना रही हैं। ये गुलाब जामुन बन रहे हैं। तो ये मेरा आज का ब्लॉग था दोस्तों, आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें और मेरी मम्मी के लिए तो ज़रूर लाइक करें और पसंद करें इसको। मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए इसी वीडियो को यहाँ पर एंड करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो के लिए प्लीज़ वेट करें और वीडियो को पूरा वॉच करें। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा और अपनी Khushboo indori को सपोर्ट करते रहिएगा।